jai jinendra आप सभी को। आज हम सभी बैठे हैं बसंत कुंज ध्यान तीर्थ में स्थित भगवान शांतिनाथ के चरणों में, जिसमें पावन सानिध्य मिल रहा है हमें परम पूज्य आचार्य आनंद सागर जी महाराज मौनप्रिय गुरुदेव का। हम सभी यूं तो गुरुदेव की जीवनी से भली भांति परिचित हैं, पर आइए गुरुदेव के श्रीमुख से हम सभी मिलकर आज इसको जानते हैं।
ये बोलो अहिंसा परमो धर्म की जय, शांतिनाथ भगवान की जय, आचार्य श्री विमल सागर जी महाराज की जय, आचार्य श्री मुनिसुव्रत सागर जी महाराज की जय, गणाचार्य कुंतु सागर जी महाराज की जय। धर्मानुरागी महानुभाव, अनुकंपा ने हमसे पूछा है कि हमारे वैराग्य भाव कैसे हुए। पहली बात तो ये पिछले जन्मों के संस्कार ही मैं इनको समझता हूँ, जो नैसर्गिक रूप से हमारे भाव वैराग्य के हो गए। और दूसरा, जिन बिंब दर्शन, जिन मंदिर जाना, जैन भगवान के दर्शन करना और धार्मिक शिक्षा का होना, इन सब से हमको वैराग्य के भाव हुए। साहित्य, संगीत, कला, हमारे वैराग्य में ये तीन प्रमुख हैं। उनमें साहित्य, संगीत और कला। धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन, चित्रों का अवलोकन। एक छोटी सी पुस्तक निकलती थी जैन बाल पोथी, तो उसमें चित्र थे अरहंत पिताजी तेरे, जिनवाणी तेरी माता, ओ भैया अरहंत सरल है होना। अरहंतों का चित्र, सिद्ध पिताजी तेरे, जिनवाणी तेरी माता, ओ भैया सिद्ध सरल है होना, सिद्ध भगवान का चित्र। इसी प्रकार से आचार्य पिताजी तेरे, जिनवाणी तेरी माता, ओ भैया आचार्य सरल है होना, आचार्यों का चित्र। इसी प्रकार से उपाध्याय पिताजी तेरे, जिनवाणी तेरी माता, ओ भैया उपाध्याय सरल है होना। इस प्रकार उपाध्याय का भी चित्र, साधु सरल है होना, जिनवाणी तेरी माता, ओ भैया साधु सरल है होना। साधुओं का चित्र, चित्रों को देखा, मन में विचार आया, जब परीक्षा होती है तो प्रश्न पत्र में लिखा होता है सभी प्रश्न करना अनिवार्य है, लेकिन जो आपको सबसे सरल लगे वो पहले करो। हमने विचार किया, अरहंत सरल है होना, सिद्ध सरल है होना, आचार्य सरल है होना, उपाध्याय सरल है होना और साधु सरल है होना। तो ये कार्य पहले करना चाहिए। तो हमको ये वैराग्य के भाव चित्रों के माध्यम से हो गए। फिर जिन्होंने जन्म दिया उन पिताजी ने हमको बुलाया समाधि के एक सप्ताह पहले और कहा, बेटा मेरा मन था मुनि बनने का, मैं नहीं बन सका क्योंकि आँखों से दिखना मेरा कम हो गया, धीरे धीरे आंखें बिल्कुल बंद हो गई, तो मैं चाहे कि मुनि नहीं बन सका, लेकिन बेटे आप मेरी भावना पूरी ज़रूर करना, आप मुनि बनना, संतों की संगति करना, अच्छे साहित्य का सृजन करना, अच्छे साहित्य का अध्ययन करना और जिन धर्म की प्रभावना करना। तो ये मेरे संस्कार पूज्य पिताजी के भी रहे हैं, जिनसे मुझे ये संस्कार मिले। मंदिर में जाते, जिनबिंब के दर्शन करते तो कोई बड़ी प्रतिमा, छोटी प्रतिमा, छोटी प्रतिमा, मन में आता इन भगवान को सर्दी लगती होगी, भूख लगती होगी, प्यास भी लगती होगी, इनके छोटे छोटे बच्चे होंगे, ऐसे मन में ख्याल आता। लेकिन जब अध्ययन किया तो पता लगा कि भगवान के तो बच्चे ही नहीं होते हैं, ये तो तीर्थंकरों की प्रतिमाएं विराजमान हैं। तो ऐसे ऐसे ज्ञान की प्राप्ति हुई। अगला प्रश्न।
गुरुदेव, दीक्षा के भाव पिताजी का आपका मन था कि वे दीक्षा लें, पर वो किसी कारणवश नहीं ले पाए थे, तो आपने उनकी आज्ञा मानते हुए दीक्षा पथ को अनुसरण किया। गुरुदेव, क्या आप अपने परिवार के बारे में बताना चाहेंगे? आपका पूर्व नाम, आपका जन्म स्थान, आपके दीक्षा गुरु कौन थे, आपको आचार्य पद किसने दिया, आप इसकी जानकारी भी हमारे नमोकार चैनल के माध्यम से समस्त देशवासियों को दें।
पहली बात तो परिवार के बारे में, अयम निजः परो वेत्ति। पार्लियामेंट गया जब मैं 88 में, तो वहाँ जो प्रमुख दरवाज़ा है, वहाँ पर लिखे हुए पंक्तियाँ हैं, अयम निजः परो वेत्ति गणना लघु चेतसाम उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम। ये पंक्ति वहाँ लिखी। आप गए पार्लियामेंट? मैं आपको ले चलूँगा। पवन जी आप गए पार्लियामेंट? गए आप? ये पंक्ति देखी आपने? तो ये पंक्ति लिखी है, अयम निजा परो वेत्ति, यह मेरा है, यह दूसरे का है। ये जो भाव होते हैं, जिनका लघु चित्त है, छोटा मन है, उनके भाव ऐसे होते हैं। लेकिन उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम, जिनका उदार हृदय है, आकाश के समान विशाल, उनके लिए पूरी वसुधैव उनका पूरा परिवार है। तो हमारा तो पूरा परिवार यही है, आप भी मेरे परिवार में हैं और ये सब मेरा परिवार ही है। जो छूट गया उसके बारे में कभी चिंतन में करता नहीं, तो यही मेरा परिवार है। तो जब दीक्षा के भाव हो गए, सपने में दिगंबर संतों के दर्शन होना, उनकी भैया वृत्ति करना, उनके बिहार में साथ साथ चलना, ये बचपन से ही सपने आते थे। एक बार तो किसी ने बोल दिया कोई महाराज जी आ रहे हैं, और मैं चल दिया सुबह सुबह, बहुत छोटा था, चार पाँच साल का, चल दिया। शाम तक बैठा रहा, कोई महाराज जी आए नहीं। किसी ने झूठ बोल दिया, मैं बैठा रहा शाम तक इंतजार में, नहीं आए। तो ये संतों के प्रति भक्ति हमारी स्वाभाविक रही है। तो जब मेरे दीक्षा के भाव थे तो आचार्य पार्थ सागर जी, जिनकी समाधि सोनागिरी जी में हुई, उनके शिष्य मुनि निर्वाण सागर जी और एक शिष्य थे बाष्पू सागर जी। तो मैं बिहार कर रहा था बाष्पू सागर जी का, महाराष्ट्र के थे, मराठी बातें बोलते थे वो। वृद्ध थे, दांत तो थे नहीं, तो आवाज़ तो कुछ समझ में आती कुछ नहीं आती, दांत तो थे नहीं, तो वो सुनाते कहानियाँ, तो मैं सुनाता। तो मैंने कहा महाराज जी मेरे भाव मुनि बनने के हो रहे हैं और मैं क्या करूं? बोले मैं अपने गुरुजी को बोल दूंगा, वो आपको दीक्षा दे देंगे।
तो उन्होंने कहा इस बालक के मुनि बनने के भाव हैं। मैंने कहा मेरे भाव तो हैं। बोले यहाँ चुप रहो, यदि यहाँ कुछ बोल दिया तो मेरे दुश्मन आपके दुश्मन हो जाएंगे। हम सोनागिर पहुँच रहे हैं mahavir जयंती पर, आप वहीं आ जाना। अभी मैं छतरपुर जा रहा हूँ, फिर मैं पहुँचूँगा सोनागिर, तो वहाँ mahavir जयंती पर दीक्षा देंगे। मेरे पास लेटर भी आ गया। मैं सोनागिर पहुँच गया। पता किया कोई साधु आए नहीं, आने की कोई उम्मीद भी नहीं है। यहाँ से वहाँ मैं भटक रहा था, कहाँ जाऊँ। एक कोई पुजारी राजा राम बरैया बाहर निकला, बोले आप, मैं देख रहा हूँ आप इधर उधर भटक रहे हैं बहुत देर से, क्या बात है? बोले मैं मुनि बनने के लिए आया था, ये लेटर आया था, महाराज जी तो कोई यहाँ पर आए नहीं। अरे बोले हाँ, कल ही एक महाराज जी ने बिहार किया है, मुझे बोल गए कोई ब्रह्मचारी आए मेरे पास भेज देना। रात्रि को उनके पास रोका, सुबह वंदना की, तीर्थ यात्रा की, सोनार जी की, और शाम को पहुंच गया चंपापुर, आपका सॉरी ग्वालियर, चंपा बाग का मंदिर। वहाँ पता महाराज जी बिहार कर गए। तो महाराज जी थे धर्मशाला में, कैश लॉन्च हो रहा था दो मुनियों का, एक पुष्पदन सागर जी और एक हमारे गुरु महाराज जिनके पास में गया था मुनि सुब्रत सागर जी। तो वो प्रवचन कर रहे हैं, कैश लॉन्च कर रहे हैं। जब कैश लॉन्च समाप्त हो गया तो सब नमोस्तु किया, मैं भी जाके नमोस्तु किया, लेटर दिया। तो बोले आप आ गए, उन्होंने स्वीकार कर लिया मेरे को। उस समय जो मुझे हर्ष हुआ वैसी खुशी हमको आज तक जीवन में तो हुई नहीं। फिर उन्होंने मेरे को शाम को मेरा इंटरव्यू लिया, जैसे आप ले रहे हैं। सौ प्रश्न पूरे पूछे मेरे से, सौ प्रश्न लिखे हुए थे कॉपी के ऊपर, सौ का जवाब मैंने दे दिया। बहुत खुश हुए। कैश लॉन्च करना पड़ेगा सारक में, तभी मैंने बाल निकालने शुरू कर दिए। बोले बस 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 बस। तो फिर उनके साथ में बिहार किया और दो दिन बाद उन्होंने मेरा कैश लॉन्च करा दिया। उसके बाद मैं मुरैना गया। मुरैना में विद्वान थे मक्खनलाल शास्त्री, बड़े विद्वान, विद्वान तलक दोनों हजारों विद्वान तैयार किए। उन्होंने कहा महाराज जी अब एक नियम बन जाना चाहिए कि पचास साल के बाद ही दीक्षा होनी चाहिए, पहले नहीं होनी चाहिए। महाराज जी बोले पंडित जी आप कितने साल के हो गए? मैं तो साठ का हो गया। अब दीक्षा लो। हम कहाँ दीक्षा ले सकते हैं, आँखों से दिखता नहीं, ठीक से कानों से सुनता नहीं, कमर झुक गई है, चला नहीं जाता है, बीमारी लगी हुई है। महाराज जी बोले वाह पंडित जी, जो दीक्षा ले रहे हैं उनको तो मना कर दो और आप दीक्षा लोगे नहीं तो मुनि मार्ग ही बंद हो जाएगा फिर तो। ऐसा थोड़ी होता है।
फिर वहाँ से हम mahavir जी आए, वहाँ भी बहुत संतों के दर्शन हुए। फिर मलाना डूंगर में तीन मई छिहत्तर को मेरी क्षुल्लक दीक्षा हो गई, नाम रखा ज्ञान भूषण। फिर उनियारा राजस्थान में दो जून को मेरी दीक्षा हुई, तो मुनि दीक्षा हुई, नाम रखा आनंद सागर। कुछ विद्रोही विद्वेषी थे कि बालक क्षुल्लक है और कहीं ऐसा ना हो कि छोड़ के भाग जाए, ये मुनि दीक्षा कैसे पालन करेगा, तो घर पे तार दे दिया। मैंने कहा तार पहुंचेगा ही नहीं। बोले तार दिए तो पाँच दिन हो गए। मैंने कहा पहुंचेगा ही नहीं, देखना वो तार पहुंचा ही नहीं और दीक्षा भी हो गई। वो तार पहुंचा शाम को, <laughs> दो जून को दीक्षा हो गई, शाम को तार पहुंचा, अब पहुंचते रहो। ऐसे मेरी दीक्षा हुई। फिर हम वहाँ से पदमपुरी आए, वहाँ के दर्शन किए। फिर मेरा चतुर्मास जयपुर में हुआ। इस प्रकार से मेरा ये परिवार और दीक्षा का चलता रहा। अब आगे पूछिए। हम्म, पूछे, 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 पूछो, पूछो। जो मैंने पूछा तब बताया, वो बता, पूछ लीजिए आप। उपाध्याय पद, आचार्य पद।
और अच्छा, ये तो गुरुदेव आपकी दीक्षा और मुनि पद, और उसके बाद आज आप आचार्य पद पर बैठे हैं, तो उससे पहले आपको उपाध्याय पद की पदवी भी मिली।
हाँ, हाँ।
और आचार्य पद आपको किसने दिया, कौन से गुरुदेव थे और आपका सौभाग्य किसने जगाया, आपके श्रीमुख से हम सभी सुनना चाहेंगे।
सुनाता हूँ। ओम नमः। अभी तीसरे फिर उत्तर हो रहा है। हमारे गुरु थे मुनि सुप्रिय सागर जी, निष्प्रह निर्द्वंद। उनके पास एक किताब धर्म ध्यान दीपक, एक छोटी चटाई और कुछ नहीं। पार्श्वनाथ की छोटी सी प्रतिमा बस, और कुछ नहीं। सुबह कहीं, दिन में कहीं, शाम कहीं, रात कहीं, अंतर ध्यान हो जाए तो पता ही नहीं चला, ढूंढते रहो कहाँ पर है। बिहार कर रहे हैं, कोई साथ चले नहीं वापस चले जाओ। अकेले निर्द्वंद सिंह वृत्ति के साथ बिहार करना। रास्ते में गुफा मिली, कोई खंडर मिला, चटाई पीछे साफ की, वहीं लेट गए। सुबह बिहार कर दिया। कहीं पेड़ मिला, पेड़ के नीचे ही विश्राम कर लिया और सुबह चल दिए। और पूरी रात अरहं सिद्ध अरहं सिद्ध अरहं सिद्ध इसी की जाप करते थे। अद्भुत साधु थे वो। तो उपाध्याय पद का प्रसंग मना यमुना बिहार में पंचकल्याणक था 91 में। गंधाचार्य कुंसागर जी महाराज का संग था। बड़ौत में हमको ज्ञात हुआ, बहुत मन था दर्शनों का। समाज को बोला, समाज तैयार हुई, बड़ौत गई, श्रीफल चढ़ाया और उनको यमुना बिहार लाए।
तो उनके स्वागत में बहुत बड़ा पंडाल, बड़ी सभा थी। महाराज जी को माइक दिया गया, लेकिन शोर इतना हो रहा था कि कोई आवाज़ नहीं सुनाई, महाराज जी क्या बोल रहे हैं। महाराज जी बोला, सागर जी अब तुम ही अपनी सभा को संभालो। मुझे माइक दिया, ओम नमः एक बार बोला और सभा बिल्कुल शांत। मैंने कहा महाराज जी आप बोलिए। फिर शोर मच गया, बोले आप ही संभालो। फिर मैंने प्रवचन दिया। फिर पांडुक शिला पर अभिषेक होना था भगवान का, पंद्रह हज़ार आदमी था। जिन मुनियों को भाषण देना था वो तो भीड़ देखते ही मौन प्रिय हो गए, कोई बोला ही नहीं। अब महाराज जी बोले, आनंद सागर जी अब तो तुम ही बोलो। और एक बजे का समय था, मेरा तो मौन होता है। अब गुरु की आज्ञा का पालन तो करना ही था, तो एक बजे मैंने प्रवचन दिया। महाराज जी बहुत प्रभावित हो गए। वहीं घोषणा कर दो उपाध्याय पद की, और केवल ज्ञान कल्याणक में अड़तालीस पीछे के साथ में उपाध्याय पद का मेरा संस्कार हुआ। विमोचन किया ग्रंथ का, महान तुमकी मंदाग्नि भक्ति धारा। और फिर जब महाराज जी वहाँ से बिहार कर गए, द्वारा दिल्ली आए, तो फरीदाबाद में थे, मुगल वाले गए, बोले हमको महाराज जी को लाना है। तो महाराज जी आप चलिए। महाराज जी बोला सागर जी कहाँ पर हैं? बोले पता करते हैं। तो मैं उसी दिन पहुँचा था गोविंदपुरी कालका जी। तो बोले उनको लाओ तभी आऊँगा, नहीं तो मैं नहीं आऊँगा। तो फिर महाराज जी सरिता बिहार आए, मैं सरिता बिहार गया, उनका स्वागत किया, लेने गया, साथ साथ प्रवचन हुआ, आहार हुआ। शाम को बिहार करना था, कोई श्रावक ले गया अपने मकान पर, बोला ये आधा किलोमीटर है, वह पड़ा पाँच किलोमीटर। श्रावक कितना झूठ बोलते हैं अपने स्वास्थ्य के लिए, पाँच किलोमीटर। गर्मी के दिन, मई का महीना, सड़क तप रही, आसमान से अंगारे पड़ रहे हैं, लू चल रही है, वो ले गए। खुद तो खसक गया और हम दोनों चले, पहुँचे वहाँ पर। तो एसी चल रहा है, कुत्ता बैठा हुआ है, उसके गले में फूलों की माला पड़ी हुई है, बिस्किट खा रहा है। महाराज जी बोले, आनंद सागर जी अब बताओ पुण्यात्मा कौन है, हमें कि ये है? हम तो चलते आ रहे हैं, गर्मी में पैर जलाते आ रहे हैं, और ये देखो एसी में बैठा हुआ है, खुशबू आ रही शरीर से, बिस्किट खा रहा है। <laughs> मैंने कहा महाराज जी पुण्यात्मा आप ही पुण्यात्मा है, इसका तो पुण्य खत्म हो गया।
ये तो बना रहा है पिकनिक के प्रकार से, इसके तो पुण्य खत्म हो गया, आपका तो पुण्य बढ़ रहा है, इसका पुण्य घट रहा है। फिर शाम को विहार करना था, आसमान ठीक था, लेकिन आसमान में पता नहीं कहाँ से काले काले बादल आए और मूसलाधार बारिश शुरू। अब बिहार के लिए संग खड़ा है, अड़तालीस पीछे। अब महाराज जी बोले, आनंद सागर जी कैसे बिहार कराओगे? मुझे धक्का मार के बाहर कर दिया बारिश में, रोको बारिश। बस एक बार पीछे आसमान में घुमाई, बारिश तो बंद। हम लोगों ने बिहार किया, साधु साधु संत मेरे पीछे पड़ गए, आपने क्या जी ने किया, मुझे तो श्रेय दे दिया। भरतनगर आया, वहाँ पहुँचते ही पूरी रात मूसलाधार बारिश होती रही। इस प्रकार से मेरा उपाध्याय पद हुआ। फिर आचार्य पद का प्रसंग, सम्मेद शिखर जी की यात्रा करके आए थे हम। चतुर्मास था शालीमार बाग में, पशु विहार में थे आचार्य सुधर्म सागर जी, उनके पास बराबर जाता रहता दर्शनों के लिए। वो की विधान कर रहे थे इंद्र कर, करपद्रुम का, और मैं कर रहा था इंद्र का पाठ कर रहा था। पोस्टर छप गए, बैनर छप गए, सब लग गया। सुबह सुबह पहुंच गए। आनंद सागर जी हमारे पाठ में चलना है, आपको मैं यहाँ पाठ हो रहा, आप यहाँ आ जाइए। बोले आपको चलना पड़ेगा। और उपाध्याय और आचार्य का अंतर तो होता है, तो आचार्य की आज्ञा का पालन तो करना ही था। हम लोग वहाँ गए और ध्वजारोहण का कार्यक्रम हो रहा था। उनके संग में एक नंगमती माता जी थी। उनके संग में एक माता जी नंगमती, अब जयपुर पहुंच गई है वो। तो उन्होंने मेरे आचार्य के नाम की जय बोल दी। मैंने कहा माता जी क्या करती हो, मैं उपाध्याय आचार्य तो बहुत बड़े होते, मुझे क्यों पाप में डालती हो। तो सुधर्म सागर जी बोले आचार्य पर सदा मैं करने वाला हूँ विजयादशमी को, सही तो बोला है। तो विजयादशमी पर्व पर आचार्य पद के संस्कार हुए, कल्पद्रुम का विधान हुआ, इस प्रकार से आचार्य पद हुआ। तो गांधी जी से पूछा कि अपने बारे में कोई दो शब्द कहिए। तो गांधी जी ने कहा कि मेरा जीवन ही मेरा संदेश है। तो मेरा संदेश यही है कि मौन रहो, मौन प्रिय हो जाओ, ध्यान करो, ध्यान का आनंद लो, भक्ति संगीत में रहो, तुम सबका कल्याण होगा। इन शब्दों के साथ हम आपको बहुत बहुत आशीर्वाद देते हैं। अनादिकाल जीवेने प्राप्तम दुखम पुनः पुनः मिथ्यात्म मोह परित्येने कषाय वश वर्तिनः। अनादिकाल से ये जीव इस संसार में जन्म मरण के दुखों को भोगता हुआ भटक रहा है। किस लिए भटक रहा है? मिथ्यात्व, मोह, कसाय, इसके बस होकर के भटक रहा है। मिथ्यात्व क्या है? विपरीत सिद्धांत, विपरीत ज्ञान, विपरीत आचरण। जैसे सास ने कहा बहू को चाय में चीनी डाल दो, उसने डाल दिया नमक, ये तो विपरीत हो गया ना। सासू ने कहा बेटे मंदिर जाओ, वो टीवी खोल के बैठ गई, तो ये तो हो गया विपरीत ना। सासू ने कहा पद्म पुराण पढ़ लो, उसने कामसूत्र पढ़ना शुरू कर दिया, तो ये विपरीत हो गया। इस प्रकार से विपरीत ज्ञान, विपरीत सिद्धांत, विपरीत चारित्र का नाम मिथ्यात्व है। इसके बसों के जीव भटक रहा है। और कसाय तो है ही, जो भी काम में बाधक बनता है कसाय आती है। कामात क्रोधा जायते, काम क्रोध को जन्म देता है। क्रोध आए मौन प्रिय हो जाओ, ठंडा पानी पी लो, कसाय बंद हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। मोह तो आप जानते ही हैं, मोह पर में भटका देता है, खुद को भुला देता है, इसी से हम भटक रहे हैं संसार में। तो धर्म के प्रति आपकी रुचि हो, श्रद्धान हो। आज चतुर्मास का हमारा सैंतालीसवां वर्षायोग हो रहा है। हमारे प्रोफेसर अग्रवाल सुशील कुमार जी ने इस पर इस पर श्रेय लिया है। ये सामने बैठे हुए हैं। हम नीचे चलेंगे और वह अनुकंपा की आवाज़ में भक्तामर का पाठ सुनेंगे। और आपने संगीत कैसे सीखा हमको सिखाओ। अब बताओ, इंटरव्यू में आपका लेता हूँ। बताओ अनुकंपा, आपने संगीत कैसे सीखा? क्या आपके परिवार में कोई संगीतकार हुआ?
नहीं गुरुदेव, ये सब गुरुओं की कृपा, माँ सरस्वती का आशीर्वाद है।
हम्म
हमने संगीत कहीं भी नहीं सीखा, पर आप जैसे आप जैसे गुरुवर हमें मिले और हमने इस कार्य को आगे बढ़ाया और अब आप सभी का, सभी भक्तों का, सारी जैन समाज का आशीर्वाद हमें मिल रहा है, तो इसीलिए हम इस पथ पर आगे की ओर बढ़ रहे हैं।
हम्म। आप गाते बहुत अच्छा, सरगम आप सरगम आपको बहुत अच्छा ज्ञान है, बहुत बढ़िया। सारे गामा का आपको बहुत अच्छा नॉलेज है सरगम का। मैं सरस्वती वंदना सभा सुन रहा था, बहुत बढ़िया, आपको सरस्वती का ज्ञान है आपको। आप तो स्वयं ही सरस्वती हैं, महादेवी हैं। हम आपको बहुत बहुत आशीर्वाद देते हैं। आपकी श्रद्धा निष्ठा इसी प्रकार से धर्म में बनी रहे। और नीचे चलते बहुत बहुत धन्यवाद आपके लिए।
और बहुत बहुत धन्यवाद गुरुदेव। और मैं Babita Jain Jhanjhri अनुकंपा आपसे विदा चाहती हूँ गुरुदेव के इस इंटरव्यू के बाद।
Thanks.
धन्यवाद।
आओ।
आचार्य भगवान पुरुषार्थ नंदी भी तो
ओम नमः। दो हमारे संपादक जी, हमारे पवन कुमार जी ने हमको थोड़ा सा बता जाए कि हम शिखर जी में थे और नवीन मुनि जी थे। जब मैं पहुंचा तो खोज रहे थे वो, मैंने क्या बात है, बोले मेरे पास संदेश आया था उम्मीद दुग्गड़ का कि वहाँ पर मौनपुरी महाराज आ रहे हैं, बहुत चमत्कारी संत, उनसे मिलना, दर्शन करना। तो मैं आपको छः दिन से बराबर खोज रहा हूँ, आपके दर्शन हो गए। महाराज जी आप हमारे आश्रम में चलिए, मैं आपको टीवी लगा दूंगा, वहाँ टीवी देखिए। अरे मैंने कहा महाराज जी मैं इतनी दूर टीवी देखने आया हूँ, क्या दिल्ली में टीवी कम है क्या? <laughs> यहाँ तो भगवान के दर्शन करना है मेरे को। तो अपने आश्रम ले गए, बाद में सेवा करी। ऐसे हाथ में रखा हुआ था, हाथ देखा, बोले आप तो आचार्य बनने वाले हैं, दिल्ली जाती आपको आचार्य पद मिलेगा। उन्होंने घोषणा कर दी और एक माला दी मेरे को रुद्राक्ष की, आज भी माला मैं जपता हूँ उससे। इस प्रकार से। और कुशाग्रनंदी महाराज जी उपाध्याय पद हुआ तब भी हमारे संग में थे, गुरु जी के साथ में। इटावा में भी हमको साथ मिले और उनके पास तो तीस पीछिया थी उस समय। और मैं आया था जसवंत नगर से इटावा, और सर्दी के दिन थे, कोहरा इतना पड़ रहा था कि दो कदम लगे टप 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 बारिश जैसा हो रहा था। और बीस मील चला मैं उस दिन, और वहाँ पूरा संघ भिंड में थे वो, उनको पता लगा तो भिंड से चल के आए और खड़े थे सड़क के ऊपर, मौनपुरी से मिलेंगे। और वैसी बारिश जैसी हो रही है, सर्दी में खड़े हो गए और बैंड बाजा साथ लिए और पूरे शहर में मुझे घुमा दिया और दर्शन कराए। कुटिया में हमारे घुस गए और दो बोतलें मेरे शरीर पर उड़ेल दी और पूरे दिन मेरी भैया वृत्ति में पूरे लगे रहे। प्रवचन साथ हुआ, आहार साथ हुआ, सभा लगी, प्रवचन लगा। लोगों ने कहा प्रवचन तो आज ही मेरे सुनने को, प्रवचन बहुत सुने पर प्रवचन तो आज ही हमको सुनने को मिला है। फिर हम वहाँ से चले गए आगे कानपुर। फिर हम दिल्ली आए तो दिल्ली में भी वो कुशाग्रनंद जी महाराज जी विराजमान थे, तो उनको भी मैंने बुलाया, वो हमारे पूरे कार्यक्रम में आए। बड़ा भाषण आपस में रहा हमारा। जब वो दिल्ली से गए तो चिराग दिल्ली में था, वहाँ मुझसे मिल के गए। फिर वो दिल्ली द्वारा भी आए थे, लेकिन मिलना हुआ नहीं। वो अब जयपुर में है, वहाँ चतुर्मास कर रहे हैं।
शुभ दिन था दशहरे का।
हाँ, वो तो हमने बता दिया दशहरा।
और कुछ जानकारियाँ जो गुरुदेव बताना भूल गए थे वो आपके समक्ष गुरुदेव ने फिर से रखी।
समस्या पूर्ति कर दी।
कुशाग्र नंदी गुरुदेव, जिनका भी मंगल सानिध्य गुरुदेव को मिलता रहा। धन्यवाद।